नमस्कार, मैं सोनू गिरी स्वागत करता हूं आपका सिटी एक्सप्रेस न्यूज़ में। आज हम मौजूद हैं CCRT में। जैसे कि हम सभी जानते हैं CCRT में चार दिवसीय प्रोग्राम चलने वाले हैं, तो उसी की रूपरेखा के लिए हमारे साथ हैं डॉक्टर विनोद नारायण इंदुरकर जी, जो कि CCRT के चेयरमैन साहब भी हैं। तो आइए जानते हैं उन चार दिवसीय प्रोग्राम की रूपरेखा के बारे में। स्वागत है सर।
नमस्कार।
तो सर, जो चार दिवसीय प्रोग्राम चलने वाले हैं तो उसके बारे में जरा हमारे दर्शकों को बताएं।
ऐसा पहली बार हो रहा है अभी कि ड्रामा का एक फेस्टिवल, नाटक का फेस्टिवल यहाँ पर ऑर्गेनाइज़ किया जा रहा है, वो भी चार दिन का। इसके पहले ऐसा ड्रामा का फेस्टिवल वगैरह ऑर्गेनाइज नहीं हुआ था, लेकिन चूंकि हमने ये सोचा कि 27 मार्च ये तुम्हारा वर्ल्ड थिएटर डे होता है, तो वर्ल्ड थिएटर डे के उपलक्ष्य में हमने सोचा कि क्यों ना चार दिन का एक महोत्सव आयोजित किया जाए, जिसमें अलग अलग जगह से कुछ जो संस्थाएं जो काम करती है, सीनियर लोग हैं बहुत सारे जो काम करते हैं, तो उनको हमने कांटेक्ट किया और उनको कहा कि आप आपके नाटक का मंचन यहाँ पर करिए। तो बड़े अच्छे नाटक आए हैं। एक पहेलिया नाम का नाटक है जो इंदिरा कला संगीत विश्वविद्यालय के डायरेक्टर है योगेंद्र जी, तो उनका वो नाटक है, तो पहले दिन वो नाटक होने वाला है। और <clears throat> उसके बाद में जो दूसरा नाटक है वो एक इंस्पेक्टर से मुलाकात, ये एक नाटक है जो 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 उज्जैन की प्रस्तुति है। उसके बाद में और एक तीसरा नाटक है जो सरदार नाम से है और रामजी बाली है जो बनारस के, वो डायरेक्टर है उसके, तो उनका एक नाटक यहाँ पर होने वाला है। और एक नाटक है संध्या छाया, जो सुदेश शर्मा जी हैं चंडीगढ़ के, तो वो एक करने वाले हैं। लास्ट डे जो है सत्ताईस मार्च का, उसमें मेरा मेरा खुद का दिग्दर्शित किए दो छोटे नाटक है। तो एक श्रीपाद भालचंद्र जोशी करके है जो महाराष्ट्र के बहुत बड़े कवि है, साहित्यिक है, उनकी कविताओं पर आधारित वो नाटक है। और दूसरा एक जो नाटक मैं कर रहा हूँ वो डॉक्टर सच्चिदानंद जोशी जी है, उनकी कविताओं पर आधारित ही है, तो वो मैं भटकी गज़ल नाम से वो कर रहा हूँ, तो वो नागपुर के कलाकार है सारे। ये जो फेस्टिवल अभी यहाँ पर होने जा रहा है, तो इसके पीछे का उद्देश्य यही है कि थिएटर की भी जो गतिविधियाँ हैं वो भी अभी बढ़नी चाहिए। प्रोफेशनल लोग जो है उनको तो लेकर अभी हम कर रहे हैं, लेकिन इसके बाद में हमारा वो हमारा ये भी एक विचार रहेगा उसमें कि थिएटर में ट्रेनिंग दिया जाए, थिएटर में कुछ थिएटर का कुछ सर्टिफिकेट कोर्सेस शुरू किए जाए, तो उस दिशा में भी हमारा मतलब काम शुरू है। हमने संस्कृत विद्यापीठ जो है दिल्ली का, तो उसके साथ में भी हमने टाई अप किया, एमओयू किया है। तो उसमें से हम बहुत सारे पंद्रह बीस ऐसे कोर्सेस है जो certificate courses, skill based certificate courses थिएटर और परफॉर्मिंग आर्ट्स के वगैरह हम लोग शुरू करने जा रहे हैं।
तो जैसे कि अभी सर ने बताया कि ये जो चार दिवसीय प्रोग्राम है पूरा का पूरा थिएटर पर ऑर्गेनाइज है कि जो कि जो थिएटर के जो प्ले हैं, लाइव थिएटर प्ले जो है आप अपने बच्चों को भी दिखा सकते हैं। यहाँ से आपके बच्चों को बहुत ही अच्छी शिक्षा मिलेगी, आप खुद भी देख सकते हैं। जैसे कि हम जानते हैं कि थिएटर दुनिया में जो फिल्म इंडस्ट्री में जाते हैं, थिएटर का रास्ता ही थिएटर से होता है। और ये तो थिएटर है जो हमारी जो पृष्ठभूमि है, जो हमारे देश की जो संस्कृति है उसको जागृत करके और जो पूरी तरीके से रियल जो एक्टिंग होती है थिएटर के माध्यम से हम दिखाते हैं। तो यहाँ पर जो चार दिवसीय प्रोग्राम है, एक से बढ़कर के एक थिएटर के माध्यम से दिखाया जाएगा और प्ले दिखाया जाएगा। और यहाँ पे कोई चार्ज नहीं है, फ्री ऑफ कॉस्ट CCRT के माध्यम से आपको दिखाया जा रहा है और बहुत नए-नए आर्टिस्ट को चांस दिया जा रहा है और आगे उनको सीखने का भी सुनहरा मौका मिलेगा। तो आप जैसे कि अगर आप थिएटर का शौक रखते हैं तो ये प्ले ज़रूर देखें, आपको कुछ ना कुछ सीखने का मौका यहाँ से ज़रूर मिलेगा। तो सर यहाँ से कहाँ कहाँ से कितने लोग तकरीबन इसमें भाग ले रहे हैं, कितने जो ये चार दिन का जो वो है, तो इसमें कितने तकरीबन आर्टिस्ट को यहाँ पर चांस मिल रहा है?
साधारणतः ऐसा है कि जो नाटक यहाँ पर होने जाने वाले, एक नाटक ऐसा है जिसमें बीस कलाकार हैं, बाकी जो नाटक उसमें बारह कलाकार, दस कलाकार, आठ कलाकार, ऐसे एक साठ सत्तर कलाकार यहाँ पर और फिर टेक्नीशियंस, तो सत्तर अस्सी लोग तो यहाँ पे आएंगे जो प्रत्यक्ष रूप में सहभाग उनका रहेगा यहाँ पर। चलो।
तो जैसे कि हम जानते हैं CCRT, तो हम सर से जानते हैं कि CCRT आखिर है क्या, जो कि बच्चों को आगे इतना चांस देती है और कल्चर को आगे बढ़ावा देती है। तो CCRT के बारे में हम सर से जानना चाहते हैं कि सर पहले CCRT के बारे में थोड़ा सा बताएं।
CCRT जो है ये centre for cultural resources and training, यहाँ पर art, culture, education and literature, चार बातों को लेकर के यहाँ पर ट्रेनिंग दिया जाता है। तो स्कूल के जो टीचर्स होते हैं, स्कूल के टीचर्स, स्कूल के स्टूडेंट्स, उन लोगों को यहाँ पर ट्रेनिंग दिया जाता है। यहाँ पर वर्कशॉप होते हैं। उसके बाद में डांस, ड्रामा, music, पेंटिंग, ये जो कलाएं हैं, फोक आर्ट फॉर्म वगैरह सारी जो कलाएं हैं, उनमें भी उस पर ट्रेनिंग दिया जाता है। अभी तक ऐसा था कि यहाँ पर टीचर्स, स्कूल के टीचर्स लोगों को ट्रेनिंग दिया जाता था और फिर रिसोर्स पर्सन जो टीचर ट्रेनिंग लेते थे वो रिसोर्स पर्सन करके पूरे देश में काम करते हैं। तो अभी हमने एक ये शुरू किया कि जो हमारा काम अभी यूनिवर्सिटी लेवल पर नहीं था, तो यूनिवर्सिटी लेवल पर भी काम होना चाहिए, इसलिए हमने अभी एमओयू करना शुरू किया है। जो अच्छी यूनिवर्सिटीज़ है भारत की, उसी प्रकार से जो अच्छे एजुकेशनल इंस्टीट्यूशंस है उनके साथ में हम एमओयू कर रहे हैं, ताकि उनके जो प्रोफेसर्स हैं और उनके जो हायर एजुकेशन में, तो हायर एजुकेशन में जो स्टूडेंट्स और टीचर्स है, प्रोफेसर्स है, उनके साथ में भी हमारा ट्रेनिंग प्रोग्राम अभी शुरू होने वाले हैं। पूरे देश में जब सारे यूनिवर्सिटीज़ में, बहुत सारे यूनिवर्सिटीज़ में जब ये काम शुरू हो जाएगा और फिर उनके माध्यम से हम लोग कुछ सर्टिफिकेट कोर्सेज भी यहाँ पर CCRT के माध्यम से शुरू करने वाले हैं, जिसकी बड़ी आवश्यकता है। तो certificate courses dance, drama, music, painting सभी विधाओं में रहने वाले हैं। तो ये एक बड़ा फ़ायदा होने वाला है उससे।
तो सर सर जो जैसे कि CCRT है, CCRT कौन सी मिनिस्ट्री के अंडर आती है ताकि लोगों को ये पता चले कि CCRT से जुड़ने के क्या फ़ायदे हैं?
CCRT ये कल्चरल मिनिस्ट्री से जुड़ा हुआ है, ये एक ऑटोनॉमस बॉडी है और इसको स्थापित हुए भी बहुत साल हो गए। 1969 में ये शुरू हुआ था, तो बहुत पुरानी इंस्टीट्यूशन है, ऑटोनॉमस बॉडी है। यहाँ पे बच्चों को स्कॉलरशिप्स और फेलोशिप भी दी जाती है, स्कूल के बच्चों को स्कॉलरशिप मिलती है यहाँ पर। उसी प्रकार से जो बच्चे जब बड़े हो जाते हैं तो उनको फिर सीनियर फेलोशिप, सीनियर स्कॉलरशिप वगैरह भी मिलती है। तो उससे क्या होता है कि उससे बच्चों को एक मोटिवेशन मिलता है, उनको एक रिवार्ड दिए समान होता है। और फिर उसमें रिसर्च का जो भी एलिमेंट होता है तो रिसर्च भी उसमें बहुत सारा किया जा सकता है। तो ऑल इंडिया से लड़के इसमें पार्टिसिपेट करते हैं। हर साल कम से कम 400 स्कॉलरशिप ये बच्चों को दी जाती है। उसमें से जो रिसर्च बनता है वो बड़ा काम का होता है हमारे, क्योंकि उस जो रिसर्च उन्होंने किया है उसी का फिर फ़ायदा दूसरे वाले जो आने वाले बच्चे होते हैं उनके लिए भी होता है।
ये जो सर चार दिन की जो यहाँ पर प्रोग्राम किए जा रहे हैं, चार दिन का जो है कौन सी तारीख से कौन सी तारीख तक है और कौन सा टाइमिंग क्या है?
ये 24 तारीख से शुरू होने वाला है, मतलब आज से शुरू होने वाला है, तो 24 से लेकर 27 तक रहने वाला है। तो चारों दिन में अलग अलग नाटक का नाटकों का मंचन यहाँ पर होगा। और इसके सिवा हमने कुछ वर्कशॉप भी रखा है यहाँ पर, जो बच्चे यहाँ पर आए हुए हैं तो उनके साथ उनको भी ट्रेनिंग देने का काम शुरू है, ताकि वो दिन भर ट्रेनिंग करेंगे और बाद में शाम को नाटक देखेंगे, मतलब परफॉर्मेंसेस देखेंगे।
तो जो आप इस वीडियो को देख रहे हैं तो मैं आपको बता दूं, CCRT मिनिस्ट्री ऑफ कल्चर की एक संस्था है जो कि बच्चों को आगे ट्रेनिंग देती है। उसी के माध्यम से यहाँ पर जो लाइव थिएटर प्ले भी कराती है और भी बहुत सारे यहाँ पर प्रोजेक्ट चालू चलते हैं और सिखाते भी हैं, ट्रेनिंग भी कराते हैं। और जो अच्छे काम करते हैं, जो अच्छे ट्रेनिंग लेते हैं, उनको CCRT स्कॉलरशिप भी देती है। मतलब आपकी जो प्रतिभा है उसको निखारने का एक सुनहरा मौका यहाँ से प्राप्त होता है। आप यहाँ से ट्रेनिंग भी ले सकते हैं। अगर आप कहीं और जगह ट्रेनिंग लेते हैं तो यहाँ से CCRT से जुड़ें और यहाँ की जो मतलब उसका लाभ उठाएं, यहाँ का जो अपनी प्रतिभा का मौका दिखाने का मौका भी पाएं। और यहाँ पे बहुत ही अच्छे तरीके से और भी मतलब थिएटर के अलावा यहाँ पर और भी बहुत सारे प्रोग्राम्स होते हैं और जैसे कि आर्ट का हो गया और भी जानते हैं और क्या-क्या होते हैं सर जैसे एक्टिंग थिएटर के अलावा यहाँ पर?
थिएटर तो होता है, थिएटर में देखो परफॉर्मिंग आर्ट्स में डांस, ड्रामा और music ये परफॉर्मिंग आर्ट्स कहलाती है और दूसरा विजुअल आर्ट्स कहलाती है, जैसा पेंटिंग और स्कल्पचर। तो परफॉर्मिंग आर्ट्स और विजुअल आर्ट्स, इनको पांचों कलाओं को मिलकर ललित कला कहा जाता है। तो सारी जो ललित कलाएं हैं उनका यहाँ पे प्रशिक्षण और ट्रेनिंग दिया जाता है। तो डांस, ड्रामा, music, पेंटिंग, उसके बाद में फोक आर्ट फॉर्म्स, तो कुछ कुछ लोग ऐसे हैं कि लोग लोक नृत्य भी करते हैं, लोक गीत भी पेश करते हैं। तो इन सारों का समावेश हमारे यहाँ पर होता है। और सारे जो इतने प्रोग्राम्स होते हैं हम साल भर ऐसे कुछ ऑर्गेनाइज करते हैं सारे प्रोग्राम्स की, सभी प्रकार के जितने प्रोग्राम्स हैं, सभी प्रकार के जो आर्ट फॉर्म्स है वो बच्चों को सीखने को मिले, उनका परफॉर्मेंस हो, उनका परफॉर्मेंस भी होता है।
तो सर यहाँ से CCRT से बच्चे जो देख रहे हैं वो जुड़ कैसे सकते हैं और क्या कोई चार्ज वगैरह होता है जुड़ने के लिए?
नहीं, यहाँ पर चार्ज कुछ नहीं रहता है। हम लोग क्योंकि गवर्नमेंट का इंस्टीट्यूशन है तो हम चार्ज वगैरह कुछ भी नहीं लेते हैं। लेकिन हम ये चाहते हैं कि जितने ज़्यादा बच्चे यहाँ पे जुड़े उतना अच्छा। हम बहुत सारे प्रोग्राम्स करते रहते हैं, पब्लिसिटी भी करते हैं उसकी, लेकिन इसके बावजूद भी हम ये इसलिए मैंने कहा था कि हम लोग यूनिवर्सिटी लेवल पर भी, भी जा रहे हैं ताकि पूरे देश भर में पता चले कि यहाँ पर CCRT में क्या होता है। ये बड़े काम का है क्योंकि ये ये जो संबंध है पूरा आर्ट, कल्चर, एजुकेशन और लिटरेचर चारों को मिलके, चारों बातें बहुत ज़रूरी है। अभी जो नई एजुकेशन पॉलिसी आने वाली है उसमें तो आर्ट एजुकेशन अभी कंपलसरी होने वाला है, तो नेचुरली इसका तो स्कोप बहुत ज़्यादा है। अभी जितने बच्चे पढ़ेंगे, जितने कैसा है कि एट्थ क्लास के बाद में अभी स्पेशलाइजेशन सब्जेक्ट ले सकेंगे लड़के। नहीं, एट्थ क्लास में ही बच्चे डांस, ड्रामा, music, पेंटिंग या फिल्म या एक्टिंग या डायरेक्शन ये कुछ भी ले सकते हैं स्पेशलाइजेशन सब्जेक्ट। और जब बारहवीं पास होकर निकलेगा तो शॉर्ट फिल्में बनाएगा, डॉक्यूमेंट्री फिल्में बनाएगा। तो ये स्पेशलाइजेशन सब नए एजुकेशन पॉलिसी में रहने वाला। तो आर्ट एजुकेशन को बहुत ही ज़्यादा महत्व भी आने वाला कुछ दिनों।
तो सर यहाँ पर जो एज का भी वो है कि कितनी एज होनी चाहिए तकरीबन?
नहीं, स्कॉलरशिप की जो है ना, स्कॉलरशिप के मामले में कुछ एज उन्होंने प्रिस्क्राइब किया हुआ है। बच्चों के लिए अलग है, फिर बाद में अठारह साल तक के अलग है, फिर बाद में पैंतीस साल तक के लिए अलग है, फिर सीनियर फेलोशिप है। उतना उन्होंने एज का थोड़ा सा बंधन रखा है। अदरवाइज फिर बच्चों के जो स्कॉलरशिप वो बच्चों को ही मिलती है, और बिल्कुल छः साल से जो बच्चा शुरू तो उनको भी स्कॉलरशिप मिलती है।
तो जैसे कि ये तो रही बच्चों की बात, क्या जो एक्टिंग जो अकेडमी या थिएटर जो कराती हैं, क्या वो अकेडमियाँ भी आपसे जुड़ सकती हैं?
हाँ, वो सारी अकेडमी हमसे जुड़ सकती है क्योंकि हमारा तो प्रयास ही है अभी, हम लोग तो यूनिवर्सिटी से अभी सैंक्शन करके लाए सर्टिफिकेट कोर्सेज, ताकि हमारे यहाँ जो अभी सर्टिफिकेट कोर्सेज शुरू होने वाले डांस, ड्रामा, music, पेंटिंग में, ये सारे सर्टिफिकेट कोर्सेज यूनिवर्सिटी से जुड़े हुए रहेंगे। तो हम जो सर्टिफिकेट उनको देंगे उसमें यूनिवर्सिटी के रजिस्ट्रार की सिग्नेचर रहेगी और CCRT के डायरेक्टर की सिग्नेचर रहेगी। सपोज ऐसा है कि एक्टिंग का समझो हमने एक साल का एक सर्टिफिकेट कोर्स यहाँ पर शुरू किया तो लड़के यहाँ पर एक्टिंग सीख सकते हैं, उनको सर्टिफिकेट मिला। मेन है ना कि यूनिवर्सिटी का सर्टिफिकेट मिलना, इसको बहुत वजन रहता है। अदरवाइज बाकी तो बहुत सारी संस्था है प्राइवेट में बहुत सारे लोग पढ़ाते हैं, लेकिन उसको कोई वजन नहीं रहता, गवर्नमेंट में उनको जॉब नहीं मिलता। हम जब ये करेंगे तो यूनिवर्सिटी से जुड़े रहने के कारण उनको जॉब की भी गारंटी है।
तो ये बहुत ही अच्छी बात बताई कि जो स्टूडेंट जो एक्टिंग थिएटर क्लास के जो आर्टिस्ट हैं वो उनके अलावा आप जो थिएटर जो अकेडमीज़ हैं वो भी यहाँ पर जुड़ सकती हैं और CCRT से जो यहाँ की जो सुविधाओं का लाभ उठा सकती हैं, सर्टिफिकेट प्राप्त कर सकती हैं। आपके अच्छे काम के लिए यहाँ से बहुत ही अच्छा बढ़ावा मिलेगा आपको। एक गवर्नमेंट की संस्था है जो कि मिनिस्ट्री ऑफ कल्चर की है, तो यहाँ से बहुत अच्छा आप जुड़ सकते हो। यहाँ से जुड़ने के लिए आप यहाँ की CCRT की वेबसाइट पर भी जा सकते हैं और CCRT के जो और भी है, अगर आप दिल्ली में नहीं हो, दिल्ली से बाहर हो, तो CCRT की और भी ब्रांचेज हैं। कहाँ कहाँ हैं सर?
हमारा वो उदयपुर में एक हमारा सब सेंटर है, हैदराबाद में है, दमोह में है और उधर में गुवाहाटी में है। चार जगह हमारे सब सेंटर्स है। लेकिन हमारे जो ऑफिसर्स हैं, जो हम उनको डिस्ट्रिक्ट ऑफिसर कहते हैं, जो उन लोगों ने यहाँ से ट्रेनिंग लिया है, तो ऐसे कम से कम सात सौ डिस्ट्रिक्ट्स है कि वो यहाँ पर हमारे जो रिसोर्स पर्सनस है वो डिस्ट्रिक्ट ऑफिसर करके काम करते हैं। तो हमारा जो नेटवर्किंग है, ये नेटवर्किंग पूरे देश में फैला हुआ है। हमको जब भी काम रहता है हम टीचर्स लोगों को इन्वॉल्व करते हैं तो वहाँ वहाँ के टीचर्स बराबर जमा हो जाते हैं। नेटवर्किंग इतना स्ट्रांग है।
तो आप अपनी लोकेशंस के हिसाब से भी CCRT ज्वाइन कर सकते हैं, नहीं तो दिल्ली में इनका हेड ऑफिस है CCRT का। तो CCRT आप अगर गूगल पे भी सर्च करेंगे CCRT द्वारका दिल्ली करके डालेंगे तो आपको सारा कुछ वहाँ पे मिल जाएगा, यहाँ के फ़ोन नंबर्स भी मिल जाएंगे और यहाँ की वेबसाइट भी पता चल जाएगी। उसके अलावा भी हम इसमें वेबसाइट भी नीचे चल रही है, वेबसाइट को भी ध्यान में रखें, वेबसाइट के थ्रू भी माध्यम से भी, फ़ोन नंबर के माध्यम से भी CCRT से जुड़ सकते हैं। तो जैसे कि हम आज से ये प्रोग्राम है, चार दिवसीय जो प्रोग्राम है, चौबीस तारीख से लेकर के सत्ताईस तारीख तक अपना टाइम के अकॉर्डिंगली आप यहाँ पर जो है आप आएँ, खुद भी आएँ, बच्चों को भी लाएँ, यहाँ बहुत कुछ सीखने को मिलेगा। यहाँ जो है आपको लाइव थिएटर क्लासेस जो है वो भी देखने को और लाइव थिएटर प्ले भी देखने को मिलेंगे। यहाँ से आप लाइव थिएटर जो है देख सकते हैं और किस तरीके से अगर आप सीखना चाहते हैं तो CCRT से जुड़ करके आप भी भाग ले सकते हैं अगले प्रोग्राम में, जो CCRT के आने वाले नेक्स्ट जो थिएटर हैं, लाइव जो थिएटर होगा उसमें आप भी भाग ले सकते हैं। अगर आपके अंदर कोई प्रतिभा है तो CCRT से जुड़े और अपनी प्रतिभा को दिखाने का मौका प्राप्त करें। तो इसी के साथ मैं विदा लेता हूं, धन्यवाद।